hlo friends, आपका स्वागत है हमारे चैनल Physics with pragya में। तो आप देख सकते हैं आज का आपका टॉपिक Physics का बिल्कुल भी नहीं लिया गया है। तो आपका टॉपिक है हिंदी का। हिंदी का टॉपिक हमने आज लिया है। तो आप देख सकते हैं राहुल सांकृत्यायन जी का जीवन परिचय के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो कोई किसी का भी जीवन परिचय हो कैसा भी हो तो उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, कुछ हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं। तो स्मरणीय बिंदु क्या करते हैं, आपके हाईलाइटर का काम करते हैं। हाईलाइटर क्या होता है कि जब हम अपने बुक में हाईलाइट करते हैं तो जब जब एग्ज़ाम के टाइम पे या रिवीजन के टाइम पे देखते हैं तो वो चीज़ें हमें पहले ही हाईलाइट हुई मिलती हैं। ठीक है, तो हमें आसानी हो जाती है। इसी प्रकार एग्जामिनर के लिए होता है कि अगर आप स्मरणीय बिंदुओं को हाईलाइट करके अलग से लिखते हैं तो उसकी सबसे पहले नज़र हाईलाइटेड पॉइंट्स पे पड़ती है, जिससे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है और आपको अच्छे नंबर ही दे के जाएगा। ठीक है, तो फर्स्ट बात हुई आपके स्मरणीय बिंदुओं के बारे में। सेकंड होता है जीवन परिचय। ठीक है, और थर्ड होता है उनका साहित्यिक परिचय या उनकी आप कृतियाँ भी दे सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं इनके जीवन परिचय के बारे में। तो इस, ये इनके स्मरणीय बिंदु है। जन्म हुआ इनका 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को। राहुल सांकृत्यायन जी का जन्म 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को, मृत्यु 14 अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को। ठीक है, जन्म स्थान की बात करें पंदहा आजमगढ़ उत्तर प्रदेश। इनका जन्म स्थान है पंदहा आजमगढ़ उत्तर प्रदेश। बचपन के नाम की बात करें तो इनके बचपन का नाम केदारनाथ पांडे था। राहुल सांकृत्यायन जी के बचपन का नाम केदारनाथ पांडे था। पिता की बात करें तो इनके पिताजी का नाम गोवर्धन पांडे था। राहुल सांकृत्यायन जी के पिताजी का नाम गोवर्धन पांडे। माता का नाम कुलवंती, इनकी माता जी का नाम कुलवंती था। तथा नाना जी का नाम, इनके नाना जी का नाम रामशरण पाठक था। ठीक, काल इनका आधुनिक काल रहा है, जिस काल में इन्होंने रचनाएं की हैं वो काल इनका आधुनिक काल रहा है। ठीक, बात करें विधा की कि इन्होंने किस विधा में रचनाएं की हैं। ये साहित्यकार थे, यात्राकार थे, विचारक थे। ये सबसे ज़्यादा तो इन्होंने यात्रा साहित्य पे ही आ, अपनी रचनाएं की हैं। ठीक, ये यात्रा बहुत करते थे। भाषा की बात करें बहुभाषाविद हिंदी खड़ी बोली। भाषा की बात करें तो बहुभाषाविद हिंदी खड़ी बोली, खड़ी बोली की रचना भी इन्हीं की उससे की जाती है। रचनाएं की बात करें वोल्गा से गंगा मेरी जीवन यात्रा। ठीक है, तो ये इनकी कुछ इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। वोल्गा से गंगा मेरी जीवन यात्रा, ये इनका यात्रा साहित्य है। तो बात करें इनके जीवन परिचय के बारे में तो देख सकते हैं आप ये इनका जीवन परिचय है। तो राहुल सांकृत्यायन जी का जन्म, राहुल सांकृत्यायन जी का जन्म आजमगढ़ जिले के पंदहा नामक गांव में 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को हुआ था। ठीक है, राहुल सांकृत्यायन जी का जन्म 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को आजमगढ़ जिले के पंदहा नामक गांव में हुआ था। ठीक, राहुल सांकृत्यायन जी का जन्म आजमगढ़ जिले के पंदहा नामक गांव में 9 अप्रैल अठारह सौ तिरानवे ईस्वी को हुआ था। इनके बचपन का नाम, राहुल सांकृत्यायन जी के बचपन का नाम केदारनाथ पांडे था। इनके बचपन का नाम केदारनाथ पांडे था। बात करें इनके पिताजी के बारे में तो इनके पिताजी एक साधारण किसान थे और बहुत ही धार्मिक प्रवृत्ति के थे, जिनका नाम गोवर्धन पांडे था। इनके पिताजी का नाम गोवर्धन पांडे तथा माता का नाम कुलवंती देवी था।
इनके पिताजी का नाम गोवर्धन पांडे तथा माता का नाम कुलवंती देवी था। इनके पिता एक किसान थे, ठीक है, इनके पिताजी एक किसान थे तथा इनकी माता इनकी माता जो थी कुलवंती अपने मायके में रहती थी, क्योंकि इनकी ये अपने माता पिता की इकलौती संतान थी, इसलिए मायके में रहती थी, ठीक। इनकी माता माता की मृत्यु के पश्चात, जब इनकी माता जी की मृत्यु हो गई तो उसके पश्चात इनके का जो पालन पोषण है वो इनके नाना जी ने किया है। इनका पालन पोषण इनके नाना जी ने किया है, श्री रामचरण पाठक जी ने किया है। इनका पालन पोषण इनके नाना जी श्री राम शरण पाठक तथा नानी ने किया है। इनकी प्रारंभिक शिक्षा, इनकी प्रारंभिक शिक्षा इनके इनका जो गांव है पंदहा वहीं पे हुई है। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इनके गांव पंदहा में हुई है, ठीक। उसी में जो मदरसा था गांव में वहीं पे इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई है। इनका विवाह इनका विवाह बचपन में ही कर दिया गया था। राहुल सांकृत्यायन जी का विवाह बचपन में ही कर दिया गया था। इस घटना को वो बर्दाश्त नहीं कर पाए थे। ये घटना उनके माइंड में बैठ गई थी, जिस कारण इन्होंने क्या किया था, अपना घर ही छोड़ दिया था। इस घट विवाह के कारण जो घटना घटी थी उसके कारण इन्होंने अपना घर छोड़ दिया तथा मठ में जाके क्या हो गए, साधु हो गए तथा मठ में जाके साधु हो गए। परंतु उग्र स्वभाव के कारण ये वहाँ भी नहीं टिक सके। उग्र स्वभाव के कारण ये वहाँ भी नहीं टिके और चौदह वर्ष की आयु में कहाँ चले गए, कलकत्ता चले गए। चौदह वर्ष की आयु में कलकत्ता चले आए। फिर वहाँ फिर यहाँ से वहाँ यात्रा का क्रम इनका चलता ही रहा और इन्होंने पूरा भारत भ्रमण किया। यहाँ से वहाँ यात्रा का क्रम इनका चलता रहा और पूरा भारत भ्रमण करने के बाद जब पूरा भारत भ्रमण कर चुके उसके बाद कहाँ चले गए, श्रीलंका चले गए। आप श्रीलंका चले गए जहाँ पर बौद्ध धर्म की दीक्षा ली, जहाँ पे बौद्ध धर्म की दीक्षा ली और रामोदर साधु से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली तथा इन, वहाँ इनका नाम पड़ गया रामोदर साधु। रामोदर साधु से नाम इनका बदलकर क्या राहुल हो गया तथा सांकृत्य गोत्र के कारण, सांकृत्य गोत्र के कारण इनका नाम सांकृत्यायन हो गया। राहुल सांकृत्यायन इनका नाम रामोदर साधु से और सांकृत्य गोत्र के कारण राहुल सांकृत्यायन इनका नाम पड़ गया। और आगे क्या हुआ, जब ये अपने यहाँ लौट के आए भारत तो काशी के पंडितों ने, जब काशी के पंडितों ने इनकी अनु, इनके अनुपम ज्ञान के भंडार को देखा तो इन्हें महापंडित की उपाधि दी, ठीक है। राहुल सांकृत्यायन जी को महापंडित की उपाधि दी किसने, काशी के महा काशी के पंडितों ने, ठीक। राहुल सांकृत्यायन जी को महापंडित की उपाधि दी, ठीक। इनका निधन, राहुल सांकृत्यायन जी का निधन चौदह अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को दार्जिलिंग में हुआ, ठीक है। इनका निधन चौदह अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी को दार्जिलिंग में हुआ, ठीक। ये बात हुई इनके जीवन के बारे में। अब बात करते हैं इनके साहित्यिक परिचय के बारे में। राहुल जी को हिंदी और हिमालय से बड़ा प्रेम था। राहुल जी को हिंदी और हिमालय से बड़ा प्रेम था, इसलिए वो नैनीताल में घर बनाकर रहते थे। अपनी यात्रा अनुभवों को आत्मसात करते हुए इन्होंने घुमक्कड़ शास्त्र भी रचा है। अपनी यात्रा अनुभवों को आत्मसात करते हुए इन्होंने घुमक्कड़ शास्त्र रचा है, जिसमें इनकी रचना है अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा।
ये भारतीय साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में भी इन्होंने भाषण दिया। ये भारतीय साहित्य सम्मेलन के अध्यक्ष भी रहे हैं, जिसके रूप में इन्होंने भाषण भी दिया है। अपनी पुस्तक वैज्ञानिक भौतिकवाद एवं दिग्दर्शन दिग्दर्शन में प्रकाश भी डाला है। अपनी पुस्तक वैज्ञानिक भौतिकवाद तथा दर्शन दिग्दर्शन में भी इन्होंने प्रकाश डाला है। तो भाई अगर आपको राहुल सांकृत्यायन जी का वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा, समझ में आया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हम इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए लाते रहें।